Hello everyone, welcome back to my channel. पच्चीस हज़ार पाँच सौ उर्दू, फारसी और अरबी के शिक्षक होंगे बहाल। विशेष टीईटी तथा एसटीईटी के बाद पर्याप्त संख्या में इन विषयों के शिक्षकों की बहाली हो सकेगी। साथ ही इन विषयों को पढ़ने वाले छात्रों के साथ नैसर्गिक न्याय भी हो सकेगा। डॉक्टर चंद्रशेखर शिक्षा मंत्री का स्टेटमेंट है, ऐसे होगी परीक्षा। टीईटी परीक्षा के लिए उर्दू, फारसी व अरबी विषयों की कक्षा एक से पाँच तक के पेपर एक तथा कक्षा छः से आठ पेपर दो का आयोजन होगा। इसी प्रकार एस टी में उर्दू, फारसी और अरबी विषय के कक्षा नौ से दस पेपर तथा कक्षा ग्यारह और बारह पेपर दो आयोजित किया जाएगा। राज्य सरकार विशेष टीईटी और एसटीईटी आयोजित कर उर्दू, फारसी तथा अरबी विषय के शिक्षकों की भर्ती करेगी। चरणबद्ध तरीके से छब्बीस हज़ार पाँच सौ ऐसे शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंद्रशेखर ने पंद्रह दिनों में विशेष टीईटी और एसटीईटी आयोजित करने संबंधी नियमावली के साथ पूरी कार्य योजना बनाने का निर्देश दिया है। उसके बाद शिक्षा विभाग इसकी योजना बनाने में जुट गया है। दरअसल पिछले दिनों बड़ी संख्या में छात्र छात्राओं ने शिक्षा मंत्री से मिलकर शिक्षकों के नहीं होने के कारण होने वाली परेशानियों के संबंध में अपनी बात रखी थी। इस समय उर्दू विषय के लिए कक्षा एक से पाँच तक तीस हजार बत्तीस स्वीकृत पद है, जबकि अठारह हजार छः सौ छियासठ ही कार्यरत है। ग्यारह हजार एक सौ छियासठ पद रिक्त पड़े हैं। इसी प्रकार कक्षा छः से आठ तक के लिए सैंतीस सौ चौरानवे स्वीकृत पद है, लेकिन मात्र छब्बीस सौ पैंतालीस कार्यरत है। यहाँ भी सोलह सौ सैंतीस पद रिक्त है। शिक्षक छात्र अनुपात के आधार पर कक्षा एक से पाँच तक पैंतालीस सौ अस्सी, जबकि कक्षा छः से आठ के लिए अट्ठाईस सौ दस शिक्षक अतिरिक्त पद सृजन की आवश्यकता है। इस प्रकार कक्षा एक से आठ तक उर्दू विषय के लिए लगभग बीस हजार पदों की रिक्तियाँ होगी। इसी प्रकार माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में भी काफ़ी संख्या में रिक्त पद है। माध्यमिक शिक्षक में उर्दू विषय में दो हज़ार, फारसी में छः सौ तथा अरबी में तीन सौ पद, कुल उनतीस सौ पद सृजन किया जा रहा है, जबकि उच्च माध्यमिक शिक्षकों में उर्दू के लिए 2000, फारसी के लिए 400, अरबी के लिए 200 पदों का सृजन किया जा रहा है। इस प्रकार माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में उर्दू, फारसी एवं अरबी विषयों के लिए लगभग पचपन सौ पदों पर नियुक्ति होगी। तो कुल पच्चीस हज़ार पाँच सौ उर्दू, फारसी और अरबी के शिक्षक जो हैं वो बहाल होंगे। इसके लिए विशेष टीईटी और एसटीईटी का आयोजन किया जाएगा।